Hello, my all lovely students and my all friends, welcome you all in vocab session. आज मैं फिर आप लोगों के लिए लेके आ गई हूँ Covid-19 Terms Part-2. इसके पहले पार्ट 1 में आप मैंने आपको 5 वर्ड एक्सप्लेन किए थे जो कि आजकल यूज़ हो रहे हैं, आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है। और उसका सेकंड पार्ट में लेके आ गई हूँ जो वर्ड्स डेली आप लोग को यूज़ हो रहा है, आपको उसका मतलब समझना ज़रूरी है, उसके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड है Quarantine. Quarantine क्या होता है? Quarantine होता है किसी भी एपिडेमिक, किसी भी महामारी को फैलने से रोकने के लिए हम ये एक स्टेप है। Quarantine क्या है? एक स्टेप है लोगों को अलग रखना, लोगों को सेफ रखना, किसी भी बीमारी को फैलने से रोकने के लिए Quarantine. जैसे Covid-19 को ज़्यादा लोगों में ना फैले, ज़्यादा स्प्रेड ना हो, इसके लिए क्या कर दिया गया, सबको लॉकडाउन लग गया, सबको होम Quarantine होना पड़ा। मतलब ज़्यादा भीड़ इकट्ठा ना हो, ज़्यादा लोग आपस में मिले नहीं, जिससे किसी भी बीमारी को ज़्यादा फैलने से रोका जा सके, इसलिए Quarantine किया गया सबको। ठीक है, Quarantine वर्ड का मतलब ही यही है कि अलग रखना लोगों को। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका Isolation. आप अक्सर सुनते हैं आजकल कि किसी पर्सन को आइसोलेट कर दिया गया, कम्प्लीटली Isolation में रखा गया। Isolation में रखना का मतलब क्या होता है? किसी व्यक्ति को, कोई भी पर्सन है जिसे कोरोना वायरस है, कोई भी एपिडेमिक है, कोई भी ऐसी महामारी है जो अगर वो दूसरों के संपर्क में आता है तो दूसरों को भी हो सकती है। इसलिए जो स्वस्थ है उनको स्वस्थ रखने के लिए जो, जो भी पर्सन इन्फेक्टेड है, जिसको बीमारी है, उसको कम्प्लीटली जो लोग सही हैं उनसे अलग रखा जाता है। ठीक है, उन, उन कोई भी व्यक्ति अगर कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो उसे हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज, हॉस्पिटलाइज किया जाता है, किसी से मिलने नहीं दिया जाता है, उसे पर्टिकुलर एक रूम में जिसमें स्वस्थ व्यक्ति ना हो, जिसमें जो लोग सही हैं, जिनको बीमारी नहीं है, उसमें ना जाए, उसे कम्प्लीटली आइसोलेट करके रखा जाता है। Isolation का मतलब ही होता है अलग रखना। ठीक है, Quarantine और आइसोलेश-, Isolation में आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। Quarantine में ऐसा नहीं है कि सबको बीमारी हुई है, किसी भी बीमारी को फैलने से रोकने के लिए, लोगों को सेफ रखने के लिए लोगों को अलग, भीड़ से अलग रखा जाता है। लोग ज़्यादा भीड़ ना इकट्ठा करें, अलग रहें, सेफ रहें। लेकिन Isolation में क्या है, Isolation पर्टिकुलर कोई एक पर्सन होता है जिसे वो बीमारी होती है, उसे अलग रखा जाता है बाकी लोगों से, उसे कम्प्लीटली एक रूम में या हॉस्पिटल में कहीं भी उसे कम्प्लीटली अलग रखा जाता है, जिसे दूसरे व्यक्ति जिनको वो बीमारी नहीं है वो सेफ रहें। ठीक है, आपका थर्ड वर्ड है Social distancing. Social distancing का मतलब क्या है? Social distancing और Quarantine दोनों अलग अलग हैं। Social distancing में आपको कहीं ऐसे अलग नहीं रहना है, आप साथ रहेंगे, सारे सारे मतलब सबके साथ रहेंगे, आप हर काम करेंगे, लेकिन कुछ स्टेप्स हैं जिसे आपको फॉलो करना होगा। जैसे पहले क्या होता था, हम किसी से भी मिलते थे डायरेक्ट शेक हैंड करना, हग करना, ठीक है, लेकिन अभी क्या है, हम दूर से बात करते हैं, नमस्ते करते हैं, राइट। तो कुछ स्टेप्स हैं जिसे हम फॉलो करें जिससे हमें कोई बीमारी ना हो या सामने वाले पर्सन में अगर कोई बीमारी हो तो उससे हम इन्फेक्टेड ना हो। हम सबके साथ रहेंगे, आसपास लोगों में जाएंगे। Quarantine में क्या था, हमको बाहर ही नहीं निकलना था, किसी को बाहर नहीं निकलना था, किसी को किसी से मिलना नहीं था। लेकिन Social distancing में क्या है, हम सब काम कर रहे हैं। इस समय लॉकडाउन ओपन हो रहा है, सब लोग हर काम कर रहे हैं, लेकिन सेफ्टी के साथ, मास्क लगा के, ज़्यादा किसी के क्लोज नहीं आना, ठीक है, सारे स्टेप जो साफ़ सफाई का ध्यान रखना, ये सारा स्टेप फॉलो करना क्या होता है, Social distancing, यानी लोगों के बीच में रहना है लेकिन दूरी बनाकर, ठीक है, ये है Social distancing. और Quarantine में क्या था, कंप्लीटली लोगों से अलग रखना, अलग रहना है। और Isolation में क्या था, किसी एक पर्सन को जिसको बीमारी है बस उसको अलग किया जाता है बाकी लोगों से जो सही है, ठीक है। तो ये तीनों वर्ड मिलते जुलते हैं, इसमें आप कंफ्यूज नहीं होना। आपका फोर वर्ड है Mitigation. Mitigation क्या है? Mitigation का मतलब ही होता है किसी भी बीमारी को फैलने से रोकना। Mitigation का मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना फैलने से, ज़्यादा ना फैले। ये जो आप लोग का क्वेरे एक स्टेप होता है, ये जो आपका Quarantine है, Isolation है, Social distancing है, ये सब क्या है, ये सब Mitigation के पार्ट हैं, उसके प्रोसेस है। इस भी जैसे Covid-19 को रोकने के लिए हमने ये जो स्टेप उठाए हैं, हाथ धुलना, मास्क लगाना, ये सब क्या है, एक प्रोसेस है जिससे इस बीमारी को रोका जा सके फैलने से, ठीक है। तो Mitigation का मतलब क्या है, कोई भी संक्रमण है, कोई भी बीमारी है, उसको फैलने से रोकना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं Immunity, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। अब देखिए Covid-19 का अभी कोई मेडिसिन नहीं आया, कोई वैक्सीन नहीं आया, कुछ भी नहीं है। अभी हम अपने अगर हमारी Immunity स्ट्रांग है, जिसकी भी Immunity स्ट्रांग है उस पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर रहा है, और अगर इफेक्ट कर भी दिया तो वो लोग उससे ठीक हो रहे हैं, ठीक है। तो Immunity का मतलब क्या होता है, प्रतिरोधक क्षमता। आपकी बॉडी की इम्यूनिटी पावर अगर बहुत अच्छी है तो आप किसी भी बीमारी से आपकी बॉडी लड़ सकती है, आप उससे सही हो सकते हैं। लेकिन अगर आपकी बॉडी का इम्यूनिटी पावर ठीक नहीं है, स्ट्रांग नहीं है, तो आपको कोई भी बीमारी, चाहे वो एपिडेमिक हो या नॉर्मल कोई डिजीज़ हो, वो बहुत जल्दी इन्फेक्ट करेगी, बहुत जल्दी आप उससे संक्रमित हो जाएंगे, ठीक है। तो Immunity का मतलब क्या होता है, प्रतिरोधक क्षमता।
प्रतिरोधक क्षमता आपको, आपकी, आपको नेचुरली अपनी बॉडी में नेचुरली कुछ आपकी लाइफस्टाइल होती है जो सही नहीं होती, जिसकी वजह से आपकी, आपको वीकनेस आ जाती है, आपकी बॉडी में जो इम्यूनिटी पावर है आपकी बॉडी का वो कम हो जाता है। उसको सही करने के लिए नेचुरली कैसे आप सही रख सकते हो, उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे, ठीक है। आपको अपने लाइफस्टाइल में आप डेली जो रूटीन है आपका उसमें थोड़ा आपको चेंज लाना पड़ेगा। उसमें क्या चेंज लाना पड़ेगा आपको? आपको शुगर यानी मीठा थोड़ा कम, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही कम कर दीजिए, मीठा सबको पसंद होता है आई नो, लेकिन थोड़ा कम, ठीक है, बहुत ज़्यादा शुगर नहीं इंटेक करना है। और स्टेइंग हाइड्रेटेड, आपको पानी पीते रहना है। इस समय वेदर भी इतना हॉट है, गर्मी का मौसम है, तो आपको बीच-बीच में लगातार पानी पीना चाहिए। और पानी हो गया, जूस हो गया, मतलब कोई भी ऐसा फ्रूट्स जो आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखे, ठीक है, वो आपको लेना है। आपका टी कॉफ़ी ये सब भी उसमें आता है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी पियो, ठीक है। अब उसके बाद आपको नेक्स्ट क्या करना है, वर्कआउट एक्सरसाइज। आपको कम से कम, वैसे तो 40 टू 45 मिनट का वर्कआउट सबको डेली करना चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आप इवनिंग में, मॉर्निंग में आधे घंटे का वॉक कर लो, ठीक है, रनिंग कर लो आप, स्कीपिंग कर लो, रस्सी कूद लो आप, कुछ भी एनीथिंग फिजिकल वर्क कुछ ना कुछ आप करो। इससे आपकी बॉडी, आपकी ओवरऑल हेल्थ अच्छी रहेगी। और अगर आपकी ओवरऑल हेल्थ अच्छी है तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम वैसे भी स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है, नेचुरली। और आपको विटामिन सी से रिलेटेड, इस टाइम विटामिन सी से रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा लेनी है, ठीक है। जिन भी वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में विटामिन सी मिल रहा है उसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करना है। और विटामिन डी का, विटामिन डी आपको अलग से इंटेक करने की ज़रूरत नहीं है। डेली आप अगर आधे घंटे 20 से 25 मिनट भी आप मॉर्निंग में जो, जब मॉर्निंग में जब धूप निकलती है, आप वहाँ अगर थोड़ी सी धूप ले लेंगे तो आपको विटामिन डी वैसे भी कंप्लीट आपकी बॉडी में रहेगा, आपको अलग से कोई सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और स्लीपिंग, स्लीपिंग भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इम्यूनिटी सिस्टम को ठीक रखने में। कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों को 8 से 10 घंटे की नींद, और अगर आप एडल्ट हैं तो कम से कम 7 घंटे की नींद सबको लेनी चाहिए, ठीक है। और आपको स्ट्रेस लेवल को मैनेज करना है। इस टाइम हर कोई स्ट्रेस में है, चाहे वो बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे बूढ़े हों, हर किसी को स्ट्रेस है, क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल नॉर्मल नहीं है इस टाइम। पहले जैसी थी अभी नहीं है। हम घर में रहना है, बाहर जा भी रहे हैं तो बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन है, Social distancing को फॉलो करना है, कुछ भी करने से पहले हमें सोचना पड़ रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने हैं, कर रहे हैं हम। नॉर्मल जैसे पहले रहते थे अभी नहीं है, तो इसलिए सबको स्ट्रेस है, बच्चों को भी स्ट्रेस है, स्कूल नहीं जाना, बाहर नहीं खेलना, ये सारी चीज़ें बच्चों को भी परेशान कर रही है। तो मेरे प्यारे बच्चों, कोई बात नहीं, अभी स्कूल नहीं जाना है, ठीक है, घर में एंजॉय करते हैं, मम्मी पापा के साथ खेलो, मम्मी पापा के साथ बैठ के स्टोरी सुनो, और आपकी स्टडी भी ऑनलाइन हो रही है, बैठ के बुक्स भी पढ़ो, भाई बहनों के साथ, ठीक है, खेलो, घर में खेलो, ठीक है। टू या थ्री मंथ बाद या वैक्सीन आ जाती है, कोई भी सॉल्यूशन निकलेगा ही, है ना। ऐसा तो नहीं है ये जो टाइम पीरियड चल रहा है ये टाइम पीरियड कंटिन्यूस नहीं रहने वाला है, कुछ टाइम के लिए है, ठीक है। उसके बाद फिर हमारी लाइफ वैसे ही नॉर्मल हो जाएगी जैसे हम पहले रहते थे, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेंगे, किसी भी टाइप का स्ट्रेस नहीं, ठीक है। लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स इस टाइम चल रही हैं जिसका सॉल्यूशन हमारे पास नहीं है, तो उस पर सोच के परेशान करके अपनी इम्यून सिस्टम को ख़राब करके भी कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए अपने आप को रिलैक्स करिए, डेली आप एक्सरसाइज करिए, आपका माइंड, आपकी बॉडी सब कुछ हेल्दी रहेगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for listening me. घर पे रहिए आप लोग, सेफ रहिए, हैप्पी रहिए और अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा चेंज करिए, हेल्दी रहिए, ठीक है। और अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। Love you all, thank you so much, bye bye, have a beautiful life.